हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel for your success में। घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन के जनवरी 2023 से लेकर जनवरी 2024 तक के वार्षिकांक संस्करण में से टॉप इंपॉर्टेंट 120 MCQ यानी 120 MCQ जो कि बहुत ही अति महत्वपूर्ण है, उनको लेकर एक वीडियो तैयार किया गया आपके लिए, जो आपके आने वाले कोई भी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो एग्जाम्स में जाने से पहले एक बार ज़रूर इस वीडियो को देख लें। चार से पाँच क्वेश्चन आपको इस वीडियो से आपके आने वाले कोई भी कॉम्पिटिशन एग्जाम्स में देखने को मिल सकते हैं। इस वीडियो हमने सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर किया है, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, राष्ट्रीय परिदृश्य, खेल जगत, पुरस्कार एवं सम्मान, आर्थिक परिदृश्य, वैश्विक सूचकांक, संयुक्त युद्धाभ्यास, नियुक्तियां, चर्चित पुस्तकें एवं लेखक, महत्वपूर्ण दिवस, उनकी थीम्स, योजनाएं, चर्चित व्यक्ति, विज्ञान प्रौद्योगिकी, ऐप और पोर्टल। ये वीडियो हमारा एक जनवरी 2023 से लेकर इकतीस जनवरी 2023 तक का टॉप करंट अफेयर्स कवर करने वाला है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। आप भी अपना आंसर साथ साथ में गैस कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? United Nations climate change conference 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन ए, दुबई। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2023 का आयोजन दुबई में किया गया था। कॉप 28 जिसके नाम से जाना जाता है। इसके अध्यक्ष रहे थे सुल्तान अहमद अल जाबेर। भारत की ओर से पीएम मोदी ने इसमें हिस्सा लिया था। अजरबैजान के बाकू में संयुक्त राष्ट्र जलवायु वार्ता कॉप 29 जो कि 2024 में आयोजन होना है, आयोजन किया जाएगा। 2023 में दुबई में किया गया था, 2024 में अजरबैजान में इसका आयोजन होगा, कॉप 29। नेक्स्ट, हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा जारी 2023 की विश्व की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कौन शामिल है भारतीय महिलाएं? आंसर राइट है ऑप्शन ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, यानी कि उपयुक्त सभी, जिसके अंदर रोशनी नडार मल्होत्रा, किरण मजूमदार शॉ, निर्मला सीतारमण। अमेरिकी पत्रिका फोर्ब्स ने वर्ष 2023 के लिए विश्व की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की है, जिसमें पहले स्थान पर उर्सुला वॉन डेर बेल्जियम की हैं, जबकि भारत की ओर से निर्मला सीतारमण बत्तीसवें स्थान पर हैं, रोशनी नडार मल्होत्रा साठवें स्थान पर हैं, सोमा मंडन सत्तरवें स्थान पर और किरण मजूमदार शॉ छिहत्तरवें स्थान पर है। तो भारत की ओर से चार महिलाएं इसमें शामिल हैं। नेक्स्ट, हाल ही में घोषित राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में क्रिकेट में किसे अर्जुन पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है? क्रिकेट के अंदर अर्जुन पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, मोहम्मद शमी।
अर्जुन अवार्ड 2023 जिसके अंदर पूरी लिस्ट आपके सामने स्क्रीन पर है, जिसमें कुल 26 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया है। विजेता खिलाड़ियों को 15 लाख रुपए का इनाम इसमें दिया जाता है। इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं या बाद में पीडीएफ डाउनलोड करके देख सकते हैं। नेक्स्ट, हाल ही में घोषित राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसे दिया गया है? Major Dhyanchand Khel Ratna award, answer right है ऑप्शन डी, जिसमें चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज, इन दोनों को यहाँ पर दिया गया है major Dhyanchand Khel Ratna award. Major Dhyanchand Khel Ratna award Chirag Shetty और सात्विक साईराज को दिया गया है। दोनों ही खिलाड़ी बैडमिंटन के हैं और विजेता राशि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड में रहती है 25 लाख रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में घोषित राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 में द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023, आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर ललित कुमार जिनको कुश्ती के लिए दिया गया है, आर बी रमेश शतरंज के लिए, शिवेंद्र सिंह को हॉकी के लिए दिया गया है। द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 ललित कुमार कुश्ती के लिए, आर बी रमेश शतरंज, Mahavir Prasad Saini para athletics, Shivendra Singh hockey, Ganesh Prabhakar Deorukhkar ये दिया गया मलखम खेल के लिए। विजेता राशि इसमें रहती है 10 लाख रुपए, द्रोणाचार्य अवार्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स, पहली बार इसका आयोजन किया गया था, कौन सा राज्य पदक तालिका में पहले स्थान पर रहा है? Khelo India para games, answer right है ऑप्शन ए, हरियाणा इसमें पहले स्थान पर रहा है। पहली बार इसका आयोजन किया गया था 2023 में। हरियाणा इसमें 40 स्वर्ण पदकों के साथ कुल 105 मेडल जीतकर इस प्रतियोगिता में पहले स्थान पर रहा था, खेलो इंडिया पैरा गेम्स। पहले Khelo India para games short में से के I P G कहते हैं, 2023 का आयोजन नई दिल्ली में 10 से लेकर 17 दिसंबर 2023 तक किया गया था, जिसमें 7 खेलों को शामिल किया गया था, para athletics, para shooting, para तीरंदाजी, para football, para badminton, para weight lifting और पैरा टेबल टेनिस। इस पदक तालिका में पहले स्थान पर हरियाणा रहा था, जो कि 40 गोल्ड मेडल के साथ में कुल 105 मेडल जीतकर पहले स्थान पर रहा था हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के 75वें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन रहे थे? 75वें गणतंत्र दिवस समारोह के चीफ गेस्ट कौन रहे थे? राइट आंसर है ऑप्शन डी, फ्रांस के राष्ट्रपति। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो भारत के गणतंत्र दिवस समारोह 2024 के मुख्य अतिथि थे। राष्ट्रपति मैक्रो गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने वाले छठे फ्रांसीसी नेता हैं। 2023 में मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी मुख्य अतिथि थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ 2023 के वार्षिक पुरस्कारों में प्लेयर ऑफ द ईयर कौन बना है? अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अवार्ड्स में प्लेयर ऑफ द ईयर कौन बना है? आंसर है ऑप्शन बी हार्दिक सिंह। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफ आई एच ने 2023 के लिए सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों के पुरस्कारों की घोषणा की है, जिसमें player of the year Hardik Singh Bharat के बने हैं और महिला वर्ग में बनी है Jane day ward. Next question है, हाल ही में यूनेस्को द्वारा किस परियोजनाओं को मान्यता दी गई है? यूनेस्को के द्वारा कौन-कौन सी परियोजनाओं को मान्यता दी गई, जिसमें ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। तीनों ही परियोजनाओं को हाल ही में मान्यता दी गई है। पंजाब के रामबाग गेट और प्राचीरों, हरियाणा के चर्च ऑफ एपिफनी और दिल्ली का बीकानेर हाउस। यूनेस्को यानी कि संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन, जिन्होंने हाल ही में एशिया प्रशांत क्षेत्र में सांस्कृतिक विरासत संरक्षण में उत्कृष्ट योगदान के लिए चार परियोजनाओं को मान्यता दी है। पंजाब के रामबाग गेट और प्राचीनों, हरियाणा के चर्च ऑफ एपिफनी, दिल्ली का बीकानेर हाउस, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस, फ्रांस। नेक्स्ट, हाल ही में तैंतीसवां व्यास सम्मान 2023 किसे देने की घोषणा की गई थी? तैंतीसवां व्यास सम्मान, आंसर राइट है ऑप्शन डी पुष्पा भारती को दिया गया है तैंतीसवां व्यास सम्मान। हिंदी साहित्य की प्रसिद्ध लेखिका पुष्पा भारती को वर्ष 2016 में प्रकाशित उनके एक संस्मरण यादें यादें और यादें के लिए वर्ष 2023 का तैंतीसवां व्यास सम्मान प्रदान करने की घोषणा की गई है। पुष्पा भारती तैंतीसवां व्यास सम्मान। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में टाइम पत्रिका ने 2023 के लिए पर्सन ऑफ द ईयर किसे चुना है? टाइम मैगजीन के द्वारा person of the year 2023। Answer right है ऑप्शन ए टेलर स्विफ्ट। अमेरिकी पत्रिका टाइम्स ने 2023 के लिए पर्सन ऑफ द ईयर की घोषणा कर दी है। अमेरिकी गायिका गीतकार टेलर स्विफ्ट को दिया गया है person of the year award 2023। 2022 में यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की को दिया गया था, जबकि 2021 में एलन मस्क को, 2020 में जो बाइडेन को बनाया गया था person of the year. Next question है, हाल ही में बुकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? बुकर पुरस्कार 2023 बुकर अवार्ड दिया गया है पॉल लिंच को। बुकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है पॉल लिंच। स्क्रीन पर इनका फोटो देख सकते हैं, पॉल लिंच। नेक्स्ट, फोर्ब्स के द्वारा जारी सबसे अधिक भुगतान पाने वाली महिला एथलीटों की सूची में एकमात्र भारतीय महिला एथलीट खिलाड़ी कौन सी हैं?
Right answer option D, PV Sindhu. भारतीय बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु ने फोर्ब्स के द्वारा सबसे अधिक भुगतान पाने वाली एथलीटों की सूची में अपनी जगह बनाई है। पीवी सिंधु व सिमोना बाइल्स दोनों ही सोलहवें स्थान पर साथ में हैं। पहले स्थान पर हैं ईगा स्विटेक, जो कि टेनिस की खिलाड़ी हैं, पोलैंड की हैं ईगा स्विटेक। इसके अलावा पूरी लिस्ट को देखना चाहते हैं फोर्ब्स की महिला एथलीटों की, तो नीचे स्क्रीन पर जो आपको लिंक दिख रहा है, बाद में उसकी पीडीएफ डाउनलोड करके उस लिंक के द्वारा पूरी लिस्ट को जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट, 2024 में आयोजित होने वाले खेलो इंडिया यूथ गेम्स के छठे संस्करण का आयोजन कहां पर किया जाएगा? खेलो इंडिया यूथ गेम्स जिसके पांच संस्करणों का आयोजन पहले हो चुका है, छठे संस्करण का आयोजन 2024 में कहां पर होगा? Right answer option A, Tamil Nadu. केंद्रीय युवा कार्य और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर के द्वारा तमिलनाडु के खेल मंत्री ने दोनों ने मिलकर छठे खेलो इंडिया यूथ गेम्स का शुभंकर वीरा मंगाई वेलु नाचियार को जारी किया है। वीरा मंगाई वेलु नाचियार। 2022 के संस्करण का आयोजन भोपाल मध्य प्रदेश में किया गया था, जिसमें महाराष्ट्र ओवरऑल चैंपियन बना था। अब 2024 में होगा खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठा संस्करण। नेक्स्ट, हाल ही में बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स जो कि 2023 में बनी थी, उन उसका खिताब किसने जीता है? बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स। आंसर राइट है option C, Sheynnis Palacios. Sheynnis Palacios इनका नाम है। निकारागुआ की 23 वर्षीय टीवी होस्ट और मॉडल सेनिस पलासियोस ने बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2023 की प्रतियोगिता को जीता है। मिस यूनिवर्स 2022 are Bonnie Gabriel ने उनको ताज पहनाया था। इसके अलावा रिकी कोले जो कि मिस नीदरलैंड है, जो पहली ट्रांस वीमेन के रूप में इस प्रतियोगिता में शामिल हुई थी, रिकी कोले। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित किए गए पैरा एशियाई खेल 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? पैरा एशियाई खेल 2023 इसमें भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? राइट आंसर है ऑप्शन ए, 111 पदक। चीन के झांगझोउ में पैरा एशियाई खेलों में भारत ने 29 स्वर्ण, 31 रजत और इक्यावन कांस्य पदकों के साथ पांचवां स्थान प्राप्त किया था और भारत ने कुल 111 पदक इसमें जीते हैं। पहले स्थान पर चीन रहा था। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 इसको जीता है। राइट आंसर है ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया ने भारत को फाइनल में हराकर। 19 नवंबर 2023 को एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को छठवीं बार हराकर छठवीं बार विश्व कप को जीता है। इस टूर्नामेंट में के फाइनल में man of the match Travis Head Australia के खिलाड़ी रहे थे।
Man of the series Bharat के बैट्समैन विराट कोहली रहे थे। सर्वाधिक रन इस प्रतियोगिता में विराट कोहली ने बनाए थे और सर्वाधिक विकेट भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी ने लिए थे। नेक्स्ट, भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? Chief information commission commissioner of India. Answer right है ऑप्शन ए हीरालाल सामरिया। स्क्रीन पर फोटो उनका देख सकते हैं आप। हीरालाल सामरिया भारत के मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं। नवंबर 2023 में हीरालाल सामरिया भारत के मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं, chief information commissioner of India. राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें राष्ट्रपति भवन में शपथ दिलवाई थी। हीरालाल सामरिया इस पद पर वाई के सिन्हा का स्थान उन्होंने लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को के सृजनात्मक शहरों की सूची में किसे शामिल किया गया है? यूनेस्को के सृजनात्मक शहरों की सूची में आंसर राइट है इसमें ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, जिसमें कोझिकोड और ग्वालियर दोनों ही शहरों को इस सूची में शामिल किया गया है। यूनेस्को ने सृजनात्मक शहर नेटवर्क में अपनी नवीनतम सूची में केरल के कोझिकोड को साहित्य शहर और मध्य प्रदेश के ग्वालियर को संगीत के शहर के रूप में स्थान दिया गया है। आप याद रखना है, साहित्यिक शहर के रूप में कोझिकोड को केरल के और संगीत के शहर के रूप में मध्य प्रदेश के ग्वालियर को स्थान दिया गया है। विश्व शहर दिवस पर यूनेस्को के महानिदेशक ऑड्रे अज़ोले ने पचपन शहरों को विभिन्न सृजनात्मक क्षेत्रों के लिए नामित किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठवीं बार बैलन डी और पुरस्कार जो कि फुटबॉल के क्षेत्र में दिया जाता है किस खिलाड़ी को दिया गया है? आठवीं बार बैलन डी और पुरस्कार प्राप्त किसने किया है? Right answer option C Lionel Messi. 2023 के लिए बैलन डी और पुरस्कार के लिए आठवीं बार लियोनेल मेसी को चुना गया है। लियोनेल मेसी के पास सर्वाधिक बैलन डी और अवार्ड का अब रिकॉर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 के लिए शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली नरगिस मोहम्मदी का संबंध किस देश से है? 2023 में नोबेल पुरस्कारों की घोषणा की गई थी, जिसमें शांति के क्षेत्र में यानी कि नोबेल प्राइज फॉर पीस जो दिया गया है नरगिस मोहम्मदी को, उनका संबंध किस देश से है? Right answer option A Iran. Norwegian Nobel समिति के द्वारा नरगिस मोहम्मदी को ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के विरोध, सभी के लिए मानवाधिकारों और स्वतंत्रता को बढ़ावा देने की उनकी लड़ाई के लिए वर्ष 2023 का नोबेल शांति पुरस्कार देने का फैसला किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में वर्ष 2023 का साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे देने की घोषणा की गई है? साहित्य के क्षेत्र में यानी कि नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर वर्ष 2023 के लिए। राइट आंसर है ऑप्शन बी जॉन फॉसे को दिया गया है नोबेल पुरस्कार, जो कि साहित्य के क्षेत्र में दिया गया है। वर्ष 2023 के साहित्य नोबेल पुरस्कार के लिए नॉर्वेजियन लेखक जॉन फॉसे को चुना गया है। फॉसे को उनके नवोन्मेषी नाटकों और गद्य के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित उनको किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ पर किया गया था? सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था, राइट आंसर ऑप्शन सी है, गोवा में। अक्टूबर 2023 में पीएम मोदी ने गोवा के फतोर्दा में पंडित जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभारंभ किया था। भारत के सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आदर्श वाक्य रखा गया था गेट सेट गोवा। इससे पहले भारत के छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गुजरात में किया गया था। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा में किया गया। नेक्स्ट, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने देश के पहले नैनो तरल डीएपी संयंत्र का उद्घाटन कहां पर किया है? Right answer option D, Gujarat. अक्टूबर 2023 में गृहमंत्री अमित शाह ने गुजरात के गांधीनगर के कलोल में भारत के पहले नैनो तरल डाई अमोनियम फास्फेट यानी कि डीएपी संयंत्र का उद्घाटन किया है। इफ्को द्वारा स्थापित इस संयंत्र में भारत में डीएपी का आयात कम करने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित किए गए झांगझोउ एशियाई पैरा खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल के ध्वजवाहक कौन बने थे? झांगझोउ एशियाई पैरा खेल, इसमें भारत पांचवें स्थान पर रहा था 111 पदकों के साथ। राइट आंसर ऑप्शन डी, जिसमें पारुल परमार और अमित सरोहा दोनों ही पैरा एथलीट खिलाड़ियों को यहाँ पर भारतीय दल का ध्वजवाहक बनाया गया था। अक्टूबर 2023 में एशियाई पैरा गेम्स 2023 का भव्य उद्घाटन समारोह चीन के झांगझोउ में किया गया था। भारत की ओर से प्रसिद्ध पैरा शटलर पारुल परमार और पैरा क्लब थ्रोअर अमित सरोहा उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय ध्वजवाहक बने थे, जबकि जो एशिया गेम्स हुए थे उसमें लवलीना बोरगोहेन और हरमनप्रीत सिंह भारतीय दल के ध्वजवाहक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां पर किया गया था? वर्ल्ड हेल्थ समिट 2023 इसका आयोजन कहां पर किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन ए, जर्मनी। 15 से लेकर 17 अक्टूबर 2023 तक विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन का आयोजन जर्मनी में किया गया था। यह वैश्विक स्वास्थ्य कार्रवाई के लिए एक परिभाषित वर्ष विषय के तहत ऑनलाइन इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी हुई बीडब्ल्यूएफ रैंकिंग में चिराग और सात्विक की जोड़ी को कौन सा स्थान मिला है? बीडब्ल्यूएफ जो कि एक बैडमिंटन फेडरेशन है वर्ल्ड का, वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन है, जिसकी ओर से चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज की जोड़ी को कौन सा स्थान दिया गया है? जो दोनों ही भारतीय खिलाड़ी हैं और जिनको हाल ही में अवार्ड्स भी इनको दिए गए हैं। इनको पहला स्थान दिया गया है वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन रैंकिंग के अंदर, और इसके अलावा दोनों ही खिलाड़ियों को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है, चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक भूख सूचकांक 2023 ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? ग्लोबल हंगर इंडेक्स, इसमें भारत का स्थान है 111वां। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में कुल 125 देशों में भारत 111वें स्थान पर है, जबकि 2022 के संस्करण में भारत 121 देशों में 107वें स्थान पर था, लेकिन 2023 में भारत का स्थान 111वां है कुल 125 देशों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इजराइल हमास संघर्ष से संघर्ष के दौरान अपने नागरिकों को भारत ने वापस लाने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया था? इजराइल हमास संघर्ष के दौरान भारतीय नागरिकों को वापस लाने के लिए कौन से अभियान की शुरुआत की गई थी? राइट आंसर है option B, operation Ajay. Bharat सरकार ने युद्धग्रस्त इजराइल और फिलिस्तीन से अपने नागरिकों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन अजय शुरू किया था। पंजीकृत भारतीय नागरिकों को विशेष उड़ान के बारे में सूचना दी गई थी और उनको भारत सुरक्षित लाया गया था। हाल ही में चीन के आरबीआई प्रोजेक्ट के तहत पद्मा ब्रिज रेल लिंक कहाँ प्रारंभ किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पर बी, बांग्लादेश। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने चीन की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत निष्पादित बयासी किलोमीटर लंबे ढाका और जशोर को जोड़ने वाले पद्मा ब्रिज रेल लिंक का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित किए गए 19वें एशियाई खेलों में हॉकी में भारत ने कौन सा पदक जीता है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, स्वर्ण पदक, गोल्डन मेडल। उन्नीसवें एशियाई गेम्स में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने गत चैंपियन जापान को 5-1 से हराकर 9 वर्ष बाद एशियाई खेलों का स्वर्ण पदक अपना जीता है। भारत ने कुल 107 पदक जीते थे एशियाई गेम्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी किए गए वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान रहा है 40वां स्थान भारत का। वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन ने वैश्विक नवाचार सूचकांक के 16वें संस्करण में शामिल 132 देशों की अर्थव्यवस्था में भारत को 40वां स्थान बरकरार रखा है। लगातार 13वें वर्ष स्विट्जरलैंड इसमें पहले स्थान पर है वैश्विक नवाचार सूचकांक में। नंबर 2 पर स्वीडन, उसके बाद यूएसए, यूके और सिंगापुर है। पहले स्थान पर है स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरपनवा Dada Saheb Phalke life time achievement award जो 2021 के लिए दिया गया है, किसे देने की घोषणा की गई है? आंसर है ऑप्शन ए, अभिनेत्री वहीदा रहमान।
सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने हाल ही में घोषणा की है कि प्रख्यात अभिनेत्री वहीदा रहमान को वर्ष 2021 के तिरपनवें Dada Saheb Phalke life time achievement award से उनको सम्मानित किया जाएगा। ये पुरस्कार उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म समारोह के दौरान प्रदान किया जाएगा। 2020 में 2020 के लिए बावनवां पुरस्कार अभिनेत्री आशा पारेख को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल होने वाला बयालीसवां भारतीय स्थल कौन सा है? यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर बयालीसवें स्थान पर कौन शामिल किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, होयसल मंदिर समूह, होयसल टेम्पल ग्रुप्स। होयसल मंदिर मंदिरों को विश्व धरोहर स्थल यूनेस्को की सूची में भारत का बयालीसवां स्थान के रूप में शामिल किया गया है। पवित्र होयसल एंसेम्बल्स 2014 से यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल था यह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पुराने संसद भवन का नाम क्या रखा गया है? पुराने संसद भवन का नाम, राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पर बी, संविधान सदन। 19 सितंबर 2023 को संसद की कार्रवाई नए भवन में स्थानांतरित कर दी गई है। प्रधानमंत्री ने पुराने संसद भवन के नए नाम की घोषणा की है, जिसका पुराने संसद भवन का नाम है संविधान सदन। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाला इकतालीसवां भारतीय स्थल कौन सा है? बयालीसवां भारतीय स्थल होयसल मंदिर ग्रुप्स हैं, जबकि इकतालीसवां भारतीय स्थल कौन सा बना है? इकतालीसवां भारतीय स्थल इसमें है शांति निकेतन। पश्चिम बंगाल के बीरभूमि जिले में के शांति निकेतन को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। यह भारत का इकतालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है और पश्चिम बंगाल में वर्तमान में सुंदरबन और दार्जिलिंग माउंटेन रेलवे और दुर्गा पूजा स्थल है, जो कि पश्चिम बंगाल के ऑलरेडी पहले से स्थल हैं और इकतालीसवां स्थल बना है Shanti Niketan. Next question, US Open tennis 2023 पुरुष वर्ग का एकल खिताब किसने जीता है? यूएस ओपन टेनिस 2023 पुरुष एकल खिताब ये जीता है, राइट आंसर है ऑप्शन बी, नोवाक जोकोविच। यूएस ओपन टेनिस प्रतियोगिता में न्यूयॉर्क के आर्थर एस स्टेडियम में सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने अपना चौबीसवां ग्रैंड स्लैम खिताब जीतकर इतिहास रचा है। 2023 में जो चार ग्रैंड स्लैम खेले गए थे उसके अंदर US Open Novak जोकोविच, Wimbledon Carlos Alcaraz, French Open Novak जोकोविच और ऑस्ट्रेलियन ओपन नोवाक जोकोविच, यानी कि तीन नोवाक जोकोविच ने जीते हैं, जबकि विंबलडन को जीता है कार्लोस अल्कराज ने। नेक्स्ट, यूएस ओपन टेनिस 2023 महिला वर्ग का एकल खिताब किसने जीता है? यूएस ओपन टेनिस में महिला एकल वर्ग का खिताब जीता है, राइट आंसर ऑप्शन डी है कोको गॉफ।
ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2023 के महिला एकल वर्ग को कोको गॉफ ने आर्यना सबलेंका को हराकर जीता है। 2023 में हुए चारों ग्रैंड स्लैम के विजेता महिला वर्ग के हैं। यूएस ओपन के कोको गॉफ हैं, विंबलडन के Marketa Vondrousova, French Open Iga Swiatek और ऑस्ट्रेलियन ओपन आर्यना सबलेंका, चारों ही विजेता अलग अलग हैं इसके अंदर। नेक्स्ट, बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन कहाँ पर प्रारंभ किया गया है? बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन, राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पर बी, जकार्ता। 6 सितंबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन और 18वें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए दो दिन की इंडोनेशिया यात्रा पर थे। दोनों शिखर सम्मेलनों का आयोजन आसियान के मौजूदा अध्यक्ष इंडोनेशिया के द्वारा जकार्ता में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले सौर शहर का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? इंडिया फर्स्ट सोलर सिटी का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पे सी, सांची। सितंबर 2023 को मध्य प्रदेश में भारत की पहली सोलर सिटी सांची का उद्घाटन राज्य के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा किया गया था। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित विश्व धरोहर स्थल सोलर सिटी सांची में सालाना लगभग तेरह हजार टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कम होगा, जो दो लाख पेड़ों के बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने किस रॉकेट से आदित्य एल वन का सफल प्रक्षेपण किया था? उस रॉकेट का क्या नाम है? आंसर राइट है option B, P S L V C fifty seven. दो सितंबर 2023 को इसरो ने श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से rocket P S L V C fifty seven से भारत के पहले सौर मिशन आदित्य एल वन का सफल प्रक्षेपण किया था। सूर्य के कोरोना का अध्ययन करने के लिए मिशन भेजने वाला भारत यूरोप और अमेरिका के बाद तीसरा देश है। हाल ही में वीरांगना दुर्गावती किस राज्य का सातवां बाघ अभ्यारण्य बना है? वीरांगना दुर्गावती अभ्यारण्य। आंसर राइट है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य के तीन जिलों में फैले नौरादेही अभ्यारण्य को टाइगर रिजर्व घोषित किया है। इसी के साथ इस अभ्यारण्य का नाम बदलकर अब वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व कर दिया गया है। इसके अलावा मध्य प्रदेश के छह अन्य बाघ अभ्यारण्य जिसमें कान्हा, बांधवगढ़, सतपुड़ा, पेंच, पन्ना और संजय डुबरी पहले से ही बाघ अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेईसवें संघाई सहयोग संगठन का वर्चुअल शिखर सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया था? तेईसवें संघाई सहयोग संगठन।
राइट आंसर है ऑप्शन सी, भारत। हाल ही में तेईसवें शंघाई सहयोग संगठन का वर्चुअल शिखर सम्मेलन भारत की अध्यक्षता में 2023 में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्ताईसवें मालाबार नौसैनिक अभ्यास का मेजबान देश कौन सा है? Twenty seventh Malabar naval exercise जो कि चार देश भारत, जापान, यूएस और ऑस्ट्रेलिया का है, इसके मेजबान देश कौन सा था इसका? राइट आंसर है ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया। ग्यारह से लेकर 21 अगस्त 2023 तक भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका के मालाबार बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास का सत्ताईसवां संस्करण सिडनी, ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया था। ऑस्ट्रेलिया ने इस वर्ष पहली बार मालाबार अभ्यास की मेजबानी की है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की नवीनतम रैंकिंग में भारतीय हॉकी टीम का कौन सा स्थान मिला है? अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की नवीनतम रैंकिंग में भारतीय हॉकी टीम का क्या स्थान है? भारतीय हॉकी टीम तीसरे स्थान पर है वर्तमान में। पहले स्थान पर नीदरलैंड है, दूसरे स्थान पर बेल्जियम है। एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी में खिताबी जीत के बाद भारतीय हॉकी टीम एफआईएच की नवीनतम रैंकिंग में तीसरे स्थान पर पहुंच गई है। पहले स्थान पर नीदरलैंड है, दूसरे स्थान पर बेल्जियम है, भारत तीसरे स्थान पर है हॉकी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा कावेरी जल विवाद का संबंध किन राज्यों से है? कावेरी जल विवाद का संबंध किन राज्यों से है? आंसर राइट ऑप्शन डी है, तमिलनाडु और कर्नाटक। कावेरी जल विवाद एक बार फिर से चर्चा का केंद्र बना है हाल ही में, जिसमें जो कि तमिलनाडु और कर्नाटक द्वारा अपने जलाशयों में 2400 क्यूबिक फीट प्रति सेकंड का प्रभाव सुनिश्चित करने के आ, करने में हस्तक्षेप करने के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय से अपील की है। यह विवाद तमिलनाडु और कर्नाटक राज्य के बीच में चल रहा है, कावेरी जल विवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो ने अपना पहला सौर मिशन लॉन्च किया है, इसका क्या नाम है? P S L V C fifty seven rocket के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। आंसर राइट है option D, Aditya L one, Bharat का पहला सौर मिशन है। इसरो ने अपने पहले सूर्य मिशन आदित्य एल वन को लॉन्च कर दिया है। इस मिशन को 2 सितंबर 2023 को सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर श्री हरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसको लॉन्च किया गया था। आदित्य एल वन नाम के इस मिशन का उद्देश्य सूर्य की क्षमता की जांच करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 मिला है? किस भारतीय को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? आंसर राइट इसका है option A, doctor Ravi Kannan R.
रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2023 जो विजेता सूची है, जिसमें चार जनों को दिया गया है। कौरवी रक्षंद बांग्लादेश के हैं, यूजेनियो लेमोस तिमोर लेस्ते के हैं, मरियम कॉर्नेल फेरर फिलीपींस के हैं। भारत की ओर से डॉक्टर रवि कन्नन आर को दिया गया है। अपने चिकित्सक चिकित्सा के पेशे के प्रति दृढ़ समर्पण और के लिए इनको यह दिया गया है, doctor Ravi Kannan R. Next question, हाल ही में भारतीय रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? भारतीय रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष बनी है जया वर्मा सिन्हा। सरकार ने जया वर्मा सिन्हा को रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष नियुक्त किया है। ये विभाग के लिए शीर्ष निर्णय लेने वाली संगठन की प्रमुख हैं। श्रीमती सिन्हा इस 118 वर्ष पुराने रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष बनी गई हैं। रेलवे बोर्ड का गठन 1905 में किया गया था। उन्होंने अनिल कुमार लाहौटी का स्थान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम मोदी ने किस दिन को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। तो राइट आंसर इसका है ऑप्शन सी, 23 अगस्त को मनाया जाएगा राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, नेशनल स्पेस डे। भारत के चंद्रयान ने 23 अगस्त 2023 को चांद की सतह पर सफल लैंडिंग की थी। अब भारत भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस दिन को यानी 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया है। पीएम मोदी ने बताया है कि 23 अगस्त को जब भारत ने चंद्रमा पर तिरंगा फहराया था, उस दिन को हिंदुस्तान नेशनल स्पेस डे के रूप में अब मनाएगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने वाला भारत कौन सा देश बना है? राइट आंसर ऑप्शन डी, चौथा देश। भारत ने 23 अगस्त 2023 को अपने चंद्रयान 3 मिशन को चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक लैंड किया है, जिससे वह संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और चीन के बाद ऐसा करने वाला चौथा देश बन गया है। चंद्रयान 3 के लैंडर विक्रम ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव को छुआ। यह एक ऐसा क्षेत्र है जिसकी पहले कभी खोज नहीं की गई थी और इसको लाइव 80 लाख से अधिक लोगों ने यूट्यूब पर लाइव देखा था, जो कि एक रिकॉर्ड भी बना है। जबकि दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला भारत पहला देश बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां पर किया गया था? ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 इसका आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंद्रहवें ब्रिक्स ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया था। ब्रिक्स समूह में जो देश हैं जिसमें ब्राजील, रूस, भारत और चीन, ये चार देश शामिल हैं। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 22 से लेकर 24 अगस्त तक दक्षिण अफ्रीका में आयोजित किया गया था। इसकी थीम रखी गई है BRICS and Africa partnership for mutually accelerated growth, sustainable development and inclusive multilateralism, ये इसकी थीम रखी गई थी। नेक्स्ट।
हाल ही में आयोजित किए गए महिला फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2023 का विजेता कौन बना है? फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 की विजेता कौन बना है? राइट आंसर ऑप्शन सी है, स्पेन। स्पेन ने महिला फीफा वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीत लिया है। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी स्टेडियम में खेले गए फाइनल में स्पेन ने इंग्लैंड को एक जीरो से हरा दिया। मैच का एकमात्र गोल स्पेन की कप्तान ओल्गा कार्मोना ने उनतीस मिनट में किया था और टीम को चैंपियन बनाया। इसमें स्पेन की टीम पहली बार महिला फीफा वर्ल्ड कप चैंपियन बनी है। टीम पहली बार इस टूर्नामेंट का फाइनल भी खेल रही थी और उन्होंने फाइनल को जीता है। 2022 में पुरुष वर्ल्ड कप अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराकर जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 किसे मिला है? रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 डॉक्टर रवि कन्नन आर को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है दक्षिण अफ्रीका में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में राष्ट्रीय शहीद स्मारक और राष्ट्रीय रेलवे सुरक्षा संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? राष्ट्रीय शहीद स्मारक और राष्ट्रीय रेलवे सुरक्षा संग्रहालय। आंसर है इसका option A, Lucknow, Uttar Pradesh. Railway सुरक्षा बल के महानिदेशक संजय चंद्र ने जगजीवन आरपीएफ अकादमी लखनऊ में नवनिर्मित राष्ट्रीय शहीद स्मारक और रेलवे सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय संग्रहालय का अनावरण किया। नेक्स्ट, विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहल, विश्व की पहली आर्मलेस महिला शीतल देवी किस राज्य से हैं? Armless women athlete Sheetal Devi. Answer right option D है, जम्मू कश्मीर। चेक गणराज्य के प्लजेन में पैरा तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाली बिना हाथों वाली यानी कि आर्मलेस विश्व की पहली महिला तीरंदाज बनकर शीतल देवी ने इतिहास रचा है। शीतल देवी जम्मू कश्मीर की 16 वर्षीय तीरंदाज हैं। नेक्स्ट, हाल ही में विंबलडन चैंपियनशिप 2023 पुरुष वर्ग का एकल खिताब किसने जीता है? विंबलडन चैंपियनशिप 2023 का पुरुष वर्ग का एकल खिताब जीता है। राइट आंसर ऑप्शन बी है, कार्लोस अल्कराज। जुलाई 2023 में विश्व के नंबर एक खिलाड़ी कार्लोस अल्कराज ने नोवाक जोकोविच को हराकर अपना पहला विंबलडन खिताब जीता है। साल के चारों जो भी ग्रैंड स्लैम खेले जाते हैं, जिसमें US Open, French Open, Wimbledon, जो भी ऑस्ट्रेलियन ओपन है, इसमें सिर्फ एक जीता है कार्लोस अल्कराज ने विंबलडन, उसके अलावा तीनों ही जीते हैं नोवाक जोकोविच ने। नेक्स्ट, विंबलडन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? महिला एकल वर्ग Wimbledon championship, right answer option A, Marketa Vondrousova. जुलाई 2023 में खेले गए विंबलडन चैंपियनशिप के महिला एकल वर्ग का खिताब जीता है मार्केता वोंड्रोसोवा ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 25वीं एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में भारतीय दल को पदक तालिका में कौन सा स्थान मिला था? 25वीं एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023, इसमें भारत को स्थान मिला है तीसरा। जुलाई 2023 में एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित की गई थी। भारतीय दल इस चैंपियनशिप में कुल 27 पदक जीतकर तीसरे स्थान पर रहा था। एशियाई athletics championship. Next, Chandrayaan three three को किस रॉकेट से सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया था और फिर 23 अगस्त को इसने सफलतापूर्वक लैंडिंग की थी चंद्रमा पे? राइट आंसर है यहाँ पर option D, L V M three M four नामक रॉकेट था। 14 जुलाई 2023 को भारत का चंद्रमा पर 615 करोड़ रुपए का तीसरा मिशन सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया था। यह मिशन का प्रक्षेपण श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसको लॉन्च किया गया था L V M three M four rocket के द्वारा और 23 अगस्त 2023 को सफलतापूर्वक लैंडिंग की थी और ऐसा करने वाला भारत चौथा देश बना था, जबकि दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला पहला देश बना था 23 अगस्त 2023। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश ने सर्वोच्च नागरिक the Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, फ्रांस। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जुलाई माह में फ्रांस और यूएई की आधिकारिक यात्रा पर थे। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो ने मोदी को फ्रांस के सबसे न, आ, सबसे बड़े नागरिक और सैनिक सम्मान the Grand Cross of the Legion of the Honour से सम्मानित किया है। ये मोदी ये सम्मान पाने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने हैं।
हम्म। पपीता और टिफिन में रख दो। हम्म।
<coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सिंधु घाटी कांस्य युगीन सभ्यता के समानांतर लोह युगीन सभ्यता के प्रमाण कहाँ पर प्राप्त हुए हैं? आंसर राइट है इसका ऑप्शन डी, तमिलनाडु। स्क्रीन पर फोटो देख सकते हैं आप। तमिलनाडु के पुरातत्व विभाग के वरिष्ठ शैक्षणिक और अनुसंधान सलाहकार ने ग्यारहवें विश्व तमिल अनुसंधान सम्मेलन में हालिया पुरातात्विक जांच में सिंधु घाटी कांस्य युगीन सभ्यता के समानांतर लोह युगीन सभ्यता के प्रमाण प्राप्त हुए हैं तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने वर्ष 2024 के लिए जी ट्वेंटी बैठक की अध्यक्षता किसे सौंपी है? जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस के लिए अध्यक्षता किसे सौंपी है? राइट आंसर ऑप्शन सी है, ब्राजील। भारत जी ट्वेंटी अध्यक्षता को 2024 के लिए ब्राजील को सौंपी है, जो अगला जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंसी देश होगा। ब्राजील पहली बार वर्ष 24 में जी ट्वेंटी समूह और प्रधानमंत्रियों की वार्षिक बैठक की मेजबानी करेगा। 2023 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में शंघाई सहयोग संगठन के तेईसवें शिखर सम्मेलन में नौवां स्थायी सदस्य देश कौन सा बना है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, ईरान। शंघाई सहयोग संगठन के तेईसवें शिखर सम्मेलन में नौवां स्थायी सदस्य देश ईरान को बनाए जाने की घोषणा की गई है। ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी हैं। नेक्स्ट, हाल ही में जारी किए गए वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023, जिसमें भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? आंसर राइट है, इसमें भारत को 126वां स्थान दिया गया है।
Institute for Economics and Peace के द्वारा 2023 में ग्लोबल पीस इंडेक्स दुनिया के सबसे शांतिपूर्ण देशों की एक व्यापक रैंकिंग जारी की है। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 के सत्तरवें संस्करण के अनुसार भारत 2022 में नौ पायदान चढ़कर 126वें स्थान पर पहुँच गया है। इस सूची में आइसलैंड पहले स्थान पर है। ग्लोबल पीस इंडेक्स आइसलैंड पहले स्थान पर है। वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत का स्थान एक देशों में 135वां था, जबकि 2023 में भारत नौ स्थान ऊपर जाकर अब 126वें स्थान पर आ गया है ग्लोबल पीस इंडेक्स में। नेक्स्ट, वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2023, इसमें भारत का स्थान रहा है चालीसवां स्थान। International Institute for Management Development IMD के द्वारा प्रकाशित 2023 के ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2023 में डेनमार्क पहले स्थान पर है, जबकि यहाँ पर भारत तीन रैंकों की मामूली गिरावट के बाद अब भारत चालीसवें स्थान पर पहुँच गया है। Next, global gender gap index 2023 Bharat का क्या स्थान है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में? आंसर राइट है ऑप्शन सी, एक सौ स्थान पर है भारत, पहले स्थान पर है आइसलैंड। लैंगिक समानता के मामले में भारत 146 देशों में 127वें स्थान पर पहुँच गया है। विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यूईएफ के द्वारा वार्षिक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2023 जारी की गई है, जिसमें अनुसार भारत की स्थिति में पिछले साल की तुलना में आठ स्थानों का सुधार हुआ है। 2022 की अपनी रिपोर्ट में भारत 146 देशों में से 135वें स्थान पर था, जो कि अब भारत अब 127वें स्थान पर आ गया है। आठ स्थानों की छलांग लगाई है भारत ने इसमें लैंगिक समानता सूचकांक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Grand Order of the Chain of the Yellow Star दिया गया है? राइट आंसर है यहाँ पर option B, Suriname. Suriname. Next question, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का विजेता कौन सी टीम बनी है? World test championship 2023। Right answer है इस क्वेश्चन का option number A, Australia. Australia ने भारत को 209 रन से हराकर पहली बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप जीती है। वहीं भारत इसमें उप विजेता रहा है। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 के पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? टेनिस के अंदर फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट 2023 के विजेता रहे हैं नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ने पूरे साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, जिसमें से तीन जीते हैं, एक विंबलडन को छोड़कर विंबलडन को जीता है कार्लोस अल्कराज ने। फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट वर्ग पुरुष वर्ग का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है कैस्पर रूड को हराकर। उन्होंने अपना तेईसवां ग्रैंड स्लैम जीता है।
Next, French Open tennis tournament 2023 के महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? फ्रेंच ओपन महिला वर्ग का खिताब जीता है, राइट आंसर है ऑप्शन यहाँ पर ए, ईगा स्विटेक। नेक्स्ट, पहले खेलो इंडिया जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया था? पहले खेलो इंडिया जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन सी, भुवनेश्वर। 9 से लेकर 12 जुलाई तक पहला खेलो इंडिया जनजातीय खेल महोत्सव भुवनेश्वर ओडिशा में आयोजित किया गया था। पहले संस्करण में 26 राज्यों के 5000 जनजातीय एथलीटों और 1000 अधिकारियों ने इसमें भाग लिया था। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के पांचवें संस्करण का आयोजन भोपाल में हुआ था और महाराष्ट्र इसमें विजेता रहा था। खेलो इंडिया जनजातीय खेल महोत्सव की बात की जा रही है जिसमें भुवनेश्वर ओडिशा में आयोजन किया गया था और खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो होते हैं वो पांचवा संस्करण का आयोजन भोपाल में किया गया था, महाराष्ट्र इसमें विजेता रहा था। छठा संस्करण आपको पता है तमिलनाडु में किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, साइलेंट बार्कर परियोजना के तहत एक ही रॉकेट से 41 उपग्रहों को किस देश ने प्रक्षेपित किया है? एक ही रॉकेट से 41 उपग्रहों को लॉन्च किया है। राइट आंसर है ऑप्शन बी, चीन के द्वारा। जून 2023 में चीन ने साइलेंट बार्कर परियोजना के तहत लॉन्ग मार्च 2D rocket से उत्तरी चीन में ताइवान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से एक ही रॉकेट से 41 उपग्रहों को प्रक्षेपित किया है। एक रॉकेट से 26 उपग्रहों को प्रक्षेपित करने का अपना ही राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा है चीन ने। नेक्स्ट, हाल ही में निःशुल्क कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए LADCS प्रणाली किसने लॉन्च की है? LADCS प्रणाली, इस प्रणाली को लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। जून 2023 में उत्तर प्रदेश ने जरूरतमंद को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य कानूनी सेवा प्राधिकरण के तहत दो वर्ष की अवधि के लिए कानूनी सहायता रक्षा परामर्श प्रणाली LADCS प्रणाली लागू की है। अगला क्वेश्चन है, 2023 में विश्व की सर्वाधिक तेज बाइक रेस मोटो जीपी 2023 का आयोजन भारत में कहाँ किया गया? मोटो जीपी 2023, आंसर राइट है उत्तर प्रदेश। योगी आदित्यनाथ ने विश्व की सर्वाधिक तेज बाइक रेस मोटो जीपी 2023 का पहला टिकट जारी किया था। इस वर्ष मोटो ई रेस पहली बार यूरोप के बाहर उत्तर प्रदेश में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही पर्यटन पनडुब्बी टाइटन का संबंध किस देश से है? पर्यावरण पर्यटन पनडुब्बी टाइटन, सॉरी आंसर राइट इसका है ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, यूएसए। पर्यटन पनडुब्बी टाइटन। अमेरिकी फर्म ओशन गेट एक्सपीडिशन के नेतृत्व में टाइटन पनडुब्बी न्यू फाउंडलैंड के तट पर एक डूबे हुए टाइटैनिक के मलबे का दौरा करने के लिए एक अभियान पर गई थी, लेकिन दो घंटे के बाद ही इसका संपर्क वहां से टूट गया था। ये अटलांटिक में समुद्र की सतह से लगभग तेरह हजार फीट नीचे टाइटैनिक जहाज के पास जाकर इसमें विस्फोट हो गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज कहाँ बनकर तैयार किया गया है? Cable stay rail bridge, right answer option B, Jammu Kashmir. Anji Khad bridge Jammu Kashmir में कटरा और रियासी को जोड़ने वाला भारतीय रेलवे का देश का पहला केबल स्टे ब्रिज है। Next, world press freedom index 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023, इसमें भारत को स्थान मिला है, ऑप्शन डी राइट है, एक सौ इकसठवां स्थान मिला है। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर ने वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 जारी किया है। भारत 180 देशों में से एक सौ इकसठवें स्थान पर आ गया है। 2022 में भारत का स्थान 150 था। भारत 11 स्थान नीचे आ गया है 2023 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद का आयोजन किसकी अध्यक्षता में किया गया है? पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग का आयोजन किसकी अध्यक्षता में किया गया था 2023 में? आंसर राइट है इसका ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, जिसके अंदर यूएई और जर्मनी दोनों ही देशों की संयुक्त अध्यक्षता में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट, भारत बांग्लादेश के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए दावकी भूमि बंदरगाह का उद्घाटन कहां पर किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, मेघालय। भारत और बांग्लादेश के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए मेघालय के पश्चिम जयंतिया हिल्स जिले में केंद्रीय मंत्री नित्यानंद रॉय ने दावकी भूमि बंदरगाह का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट, हाल ही में बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया था? बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन इसका आयोजन किया गया था, ऑप्शन बी राइट है, इंडोनेशिया। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, 9 से लेकर 11 मई 2023 तक बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन इंडोनेशिया की अध्यक्षता में लाबुआन बाजो इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था। बयालीसवें शिखर सम्मेलन की theme ASEAN affairs epicentre of growth. अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली पॉड टैक्सी परियोजना कहाँ प्रारंभ हुई है? भारत की पहली पॉड टैक्सी परियोजना प्रारंभ हुई है, ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश में। यमुना प्राधिकरण उत्तर प्रदेश ने कथित तौर पर भारत की पहली पॉड टैक्सी परियोजना के संशोधित डीपीआर और बोली दस्तावेज की मंजूरी दी है। जेवर में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे और फिल्म सिटी के बीच चलने वाली पॉड टैक्सी प्रारंभ होगी। नेक्स्ट, संघ लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष कौन बना है? संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी का नया चेयरमैन कौन बना है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, मनोज सोनी।
शिक्षाविद मनोज सोनी ने संघ लोक सेवा आयोग के इकतीसवें अध्यक्ष के तौर पर शपथ ली थी। उन्होंने इन्होंने तीसवें अध्यक्ष प्रदीप कुमार जोशी का स्थान लिया था। वर्तमान में है Manoj Soni UPSC chairman. Next, उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया था? उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन जापान में किया गया था। ऑप्शन सी राइट है इसका उत्तर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जापान के हिरोशिमा शहर में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया। भारत अब तक नौ बार जी सेवन आउटरीच सम्मेलन में भागीदारी कर चुका है। जापान ने शक्तिशाली समूह के वर्तमान अध्यक्ष के रूप में जी सेवन शिखर सम्मेलन की मेजबानी की। जी सेवन की मेजबानी की है जापान के द्वारा और भारत की ओर से नरेंद्र मोदी ने इसमें हिस्सा लिया था। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? पूरे वर्ष में काफी बार ये सवाल पूछा गया है एग्जाम्स में। आंसर राइट है ऑप्शन सी, 22 मई को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी डे। 22 मई को विश्व पृथ्वी के विविध पारिस्थितिकी तंत्रों की समझ को बढ़ाने और संरक्षण को प्रोत्साहित करने के लिए जैव विविधता अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2023 में इसकी थीम रखी गई है from agreement to action, build back biodiversity. Next question, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 28 मई 2023 को नए संसद भवन का उद्घाटन किसकी जयंती पर किया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, वीर सावरकर। 28 मई 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीर सावरकर, मशहूर हिंदुत्व विचारक विनायक दामोदर सावरकर की 140वीं जयंती के अवसर पर नए संसद भवन का उद्घाटन किया। नए संसद भवन उद्घाटन के बाद पुराने संसद भवन का नाम रखा गया है संविधान सदन। नेक्स्ट, सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे देने की घोषणा की गई है? फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ अवार्ड ये दिया गया है। ऑप्शन सी राइट है, दामोदर मौजो। गोवा के लघु कथा लेखक, उपन्यासकार, आलोचक और कोंकणी में पटकथा लेखक दामोदर मौजो को भारत के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस से सम्मानित किया गया है। छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता असमिया कवि नीलमणि फूकन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त पद पर किसे नियुक्त किया गया है? केंद्रीय सतर्कता आयुक्त पद पर किसे नियुक्त किया गया है? आंसर राइट है यहाँ पे option number C, Praveen Kumar Srivastava. उनतीस मई 2023 को प्रवीण कुमार श्रीवास्तव ने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है। नेक्स्ट, हाल ही में तुर्की की मंजूरी के बाद नाटो का इकतीसवां सदस्य देश कौन सा बना है? नाटो का इकतीसवां सदस्य देश बना है, ऑप्शन सी राइट है, फिनलैंड। उत्तर अटलांटिक संधि संगठन के सचिव महामहिम जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने घोषणा की है कि फिनलैंड नाटो का इकतीसवां सदस्य देश बन गया है।
नेक्स्ट, पहली बार आयोजित किए गए डब्ल्यू पी एल यानी वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किस महिला टीम ने जीता था? Women's premier league, answer right है option A Mumbai Indians. Mumbai Indians ने मुंबई के ब्रबन स्टेडियम में खेले गए महिला प्रीमियर लीग के फाइनल में दिल्ली कैपिटल्स को सात विकेट से हराया था। दिल्ली कैपिटल्स के खिलाड़ी मैग लैनिंग को डब्ल्यू पी एल दो हज़ार तेईस ऑरेंज कैप का विजेता बनाया गया था, जबकि मुंबई इंडियंस के खिलाड़ी हेली मैथ्यूज ने डब्ल्यू पी एल दो हज़ार तेईस में पर्पल कैप का अवार्ड जीता था। ऑरेंज कैप आप जानते हैं जो सब सर्वाधिक रन बनाने वाली खिलाड़ी को दिया जाता है, पर्पल कैप जो सब सबसे अधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी को बना दी जाती है। नेक्स्ट, तेरह अप्रैल को किस राज्य में बी आर अंबेडकर को समर्पित स्टैच्यू ऑफ नॉलेज का अनावरण किया गया था? स्टैच्यू ऑफ नॉलेज का अनावरण किया गया था, ऑप्शन सी राइट है, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के लातूर शहर में बाबा साहब अंबेडकर की सत्तर फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया था। नेक्स्ट, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार सबसे खुशहाल देश कौन सा है? वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार सबसे खुशहाल देश है फिनलैंड। 2023 का वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जारी की गई है। यह रिपोर्ट दर्शाती है फिनलैंड दुनिया का सबसे खुशहाल देश है और लगातार छठवीं बार इस साल में लगातार वह इस इसमें अपना पहला स्थान बनाए हुए है। भारत की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट रैंकिंग 136 से 126 में सुधार हुआ है, यानी भारत का अब 126वां स्थान है वर्ल्ड हैप्पीनेस रैंकिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा 1300 वर्ष पुराना बौद्ध स्तूप कहाँ खोजा गया है? 1300 वर्ष पुराना बौद्ध स्तूप, राइट आंसर है ऑप्शन डी ओडिशा। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने ओडिशा के जाजपुर जिले में खुंडालाइट खनन स्थल पर 1300 वर्ष पुराने स्तूप की खोज की थी। नेक्स्ट, भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? आंसर राइट है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान मध्य प्रदेश के जबलपुर के लमेटा में नर्मदा नदी के किनारे बनेगा। नेक्स्ट, अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों आयोजन 2024 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल तेईस सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा में किया गया था। अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन 2024 में होना है, जिनका आयोजन किया जाएगा ऑप्शन बी राइट है उत्तराखंड। 2023 में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन गोवा में किया गया था, जबकि बाईस दो हज़ार बाईस में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गुजरात में किया गया था। अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन 2024 में उत्तराखंड में होगा।
नेक्स्ट, हाल ही में डीजल परिवहन के लिए 131.5 किलोमीटर लंबी मैत्री पाइपलाइन किन देशों के बीच शुरू की गई है? मैत्री पाइपलाइन, आंसर राइट है ऑप्शन बी, भारत और बांग्लादेश। अडानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइम पत्रिका के विश्व के महानतम स्थलों 2023 की सूची में किस भारतीय स्थल को शामिल किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, जिसके अंदर लद्दाख और मयूरभंज दोनों ही स्थलों को इसमें स्थान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023 का विश्व क्षय रोग दिवस किस थीम के साथ मनाया गया है? विश्व क्षय रोग दिवस यानी कि world tuberculosis day, world TB day, ये मनाया गया था। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, yes we can end TB. प्रतिवर्ष 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस के रूप में मनाया जाता है, 24 मार्च को। इसे विश्व तपेदिक दिवस भी कहा जाता है। 2023 की थीम है yes we can end TB, tuberculosis. Next, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई मुखिया कौन बनी है? न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई मुखिया बनी है डिल्मा रूसेफ। ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा वाना रूसेफ निर्विरोध न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख चुनी गई हैं। वे न्यू डेवलपमेंट बैंक के प्रमुख रूप में मार्कोस ट्राइजो का स्थान लेंगी। न्यू डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय शंघाई, चीन में है। नेक्स्ट, किस राज्य में स्थित गंधमर्दन पहाड़ियों को देश का सैंतीसवां जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में शामिल किया गया? गंधमर्दन पहाड़ियां ये कहाँ पर हैं? राइट आंसर है ऑप्शन ए, उड़ीसा में स्थित हैं। उड़ीसा सरकार ने बोलांगीर और बारगढ़ जिले में फैला गंधमर्दन की पहाड़ियों को राज्य की तीसरी जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में घोषित किया गया है। ये भारत का सैंतीसवां जैव विविधता विरासत स्थल है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स की अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, बयालीसवां स्थान। यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में 55 प्रमुख वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं में भारत बयालीसवें स्थान पर रहा था। संयुक्त राज्य अमेरिका 2023 में सूचकांक में पहले स्थान पर है। नेक्स्ट, डेब्रीगढ़ को नए टाइगर रिजर्व के रूप में मंजूरी दी गई है। यह किस राज्य से संबंधित है? Debrigarh tiger reserve. Answer right है ऑप्शन ए, ओडिशा। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने डेब्रीगढ़ को ओडिशा राज्य का नया टाइगर रिजर्व बनाने की मंजूरी प्रदान की है। डेब्रीगढ़ ओडिशा राज्य का तीसरा टाइगर रिजर्व होगा। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं।
अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं बीवीआर सुब्रमण्यम, नीति आयोग सीईओ। फरवरी 2023 में केंद्र सरकार ने नीति आयोग के सीईओ के रूप में बीवीआर सुब्रमण्यम की नियुक्ति को मंजूरी प्रदान की थी। बीवीआर सुब्रमण्यम ने परमेश्वरन अय्यर की जगह ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का नवीनतम हस्ताक्षरकर्ता देश कौन सा बना है? अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नवीनतम सदस्य देश बना है कांगो गणराज्य, कांगो रिपब्लिक। कांगो गणराज्य के राजदूत रेमंड सर्जिबले ने नई दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में कुल 112 देशों ने आईएसए फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किए हुए हैं। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय, इसे आईए भी कहते हैं और इंटरनेशनल सोलर अलायंस इंग्लिश में कहते हैं, गुरुग्राम हरियाणा में है। अध्यक्ष अजय माथुर हैं। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र महासभा के सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष सबा कोरोसी किस देश से संबंधित हैं? सबा कोरोसी, इनका संबंध है option A Hungary. Next, hydrogen संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है? हाइड्रोजन संचालित ट्रेनों को शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन सा बना है? आंसर राइट है ऑप्शन ए चीन। चीन हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश और विश्व का दूसरा देश बना है। विश्व में सबसे पहले जर्मनी ने हाइड्रोजन संचालित ट्रेनें शुरू की थी। नेक्स्ट, ताड़ के पत्ते का विश्व का पहला पांडुलिपि संग्रहालय कहाँ शुरू हुआ है? ताड़ के पत्ते का आंसर राइट है ऑप्शन डी केरल। तिरुवनंतपुरम केरल में ताड़ के पत्तों का विश्व का पहला पांडुलिपि संग्रहालय खोला गया है। नेक्स्ट, हाल ही में चर्चा में रहा डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है ऑप्शन डी राइट है कोलकाता में। अगला क्वेश्चन है, जलीकट्टू 2023 जिसे मुट्टू पोंगल भी कहा जाता है, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? जलीकट्टू 2023, ऑप्शन डी राइट है तमिलनाडु। जनवरी 2023 में तमिलनाडु स्थित मदुरई के अवनियापुरम गांव में जल्लीकट्टू 2023 का आयोजन किया गया था। तमिलनाडु मुख्यमंत्री एम के स्टालिन हैं, तमिलनाडु राज्यपाल हैं आर एन रवि। नेक्स्ट, भारत के प्रसिद्ध सांची स्तूप के पूर्वी गेट की प्रतिकृति का अनावरण कहां पर किया गया है? आंसर राइट है इसका option D Germany. Berlin palace Germany में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल सांची स्तूप के प्रसिद्ध पूर्वी गेट की प्रतिकृति का अनावरण किया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में भारत का सबसे गहराई में स्थित भूमिगत मेट्रो स्टेशन कहाँ स्थापित किया जा रहा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पुणे।
नेक्स्ट, चीन के द्वारा माबजा जांगबो नदी पर बांध बनाने की सैटेलाइट तस्वीरें सामने आई थी। भारत में इसकी सहायक नदी कौन सी है? इस नदी की माबजा जांगबो नदी भारत में इसकी सहायक नदी है, ऑप्शन बी राइट है, गंगा नदी। नेक्स्ट, गरबा नृत्य को यूनेस्को की मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया है। यह भारत की कौन से क्रम की धरोहर है जो इसमें शामिल हुई है? आंसर राइट इसका है ऑप्शन सी, पंद्रहवीं धरोहर है। हाल ही में यूनेस्को ने जीवंत और सांस्कृतिक रूप से महत्वपूर्ण नृत्य गरबा को आधिकारिक तौर पर अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में स्थान दिया है। गरबा भारत की ओर से सूची में पंद्रहवें स्थान पर है। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय मानव मानवाधिकार दिवस 2023 कब मनाया गया है? इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे 2023 ये मनाया गया है, ऑप्शन डी राइट है, 10 दिसंबर को। और इसकी थीम रखी गई थी freedom, equality, justice for all, विश्व मानवाधिकार दिवस 2023। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 2023 कब मनाया गया है? इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे ये मनाया गया है, राइट आंसर है ऑप्शन सी, 18 दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 2023 में 18 दिसंबर को मनाया गया था। थीम इसकी रखी गई है एक्ट टुडे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित किया गया टेनिस का वर्ल्ड कप डेविस कप 2023 किसने जीता है? डेविस कप 2023 को जीता है इटली के द्वारा। नेक्स्ट, सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट दिव्यांग की श्रेणी में का पुरस्कार किसे मिला है? सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट दिव्यांग, आंसर राइट है ऑप्शन बी, शीतल देवी, जो कि भारत की ओर से आर्मलेस एथलीट खिलाड़ी है, बिना हाथ वाली। भाला फेंक खिलाड़ी सुमित अंतिल और तीरंदाज शीतल देवी ने पहले दिव्यांग खेल पुरस्कारों में प्रतिष्ठित पुरुष, सर्वश्रेष्ठ पुरुष और सर्वश्रेष्ठ महिला खेल पुरस्कार जीते हैं। नेक्स्ट, आईपीएल 2024 की नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? आईपीएल 2024 की नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी बने हैं ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क। दिसंबर 2023 में संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में आईपीएल नीलामी में ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी पैट कमिंस पहले सबसे महंगे खिलाड़ी बने थे और जैसे ही उनकी बोली लगी उसकी कुछ देर बाद ही मिचेल स्टार्क को वहाँ पर उनकी जगह पर पैट कमिंस को 20.5 करोड़ में, जबकि मिचेल स्टार्क को 24.7 करोड़ में केकेआर टीम ने खरीद लिया था और सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं मिचेल स्टार्क। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारे जनवरी 2023 से लेकर जनवरी 2024 तक के टॉप इंपॉर्टेंट 120 क्वेश्चंस की जो है क्विज थी। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो जरूर वीडियो को आप लाइक कर दें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें जहाँ सभी पीडीएफ्स के लिंक अवेलेबल रहते हैं। आज के लेते हैं, मिलते हैं एक नई वीडियो में। धन्यवाद।